हाजिर हूँ दोस्तों आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर। आपने थंबनेल जैसे देखा ही होगा कि आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो होने वाला है transistor. आज की इस वीडियो में हम एनपीएन और PNP transistor को अच्छे से समझेंगे कि transistor के ये जो एनपीएन और पीएनपी है ये क्या मतलब है इसका, और transistor की बेसिक working भी। दोस्तों इसके आने वाली वीडियो में मैं आपको जे फैट और मॉसफेट के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन आज की जो वीडियो है वो सिर्फ बाईपोलर जंक्शन transistor पर है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों transistor जो है वो एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है, यानी transistor जो है सेमीकंडक्टर से मिलकर बनता है। अब आपको पता होगा कि सेमीकंडक्टर जो है सिलिकॉन और जर्मेनियम दो बेसिकली ही हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी transistor आईसी वगैरह को बनाने के लिए। अब जो transistor का नाम जैसे कि आपने सुना है एनपीएन और पीएनपी, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले transistor होते हैं एनपीएन या फिर पीएनपी। इसका मतलब क्या है, एन और पी और पीएनपी क्या मतलब है? दोस्तों अगर आपको पता हो कि जो सेमीकंडक्टर होता है हम उसके अंदर डोपिंग करते हैं, यानी सेमीकंडक्टर के अंदर हम कुछ मिलावट करते हैं उसको कहते हैं डोपिंग। उस डोपिंग जो है हम एन टाइप और पी टाइप डिवाइस मटेरियल की करते हैं। एन टाइप का मतलब है ऐसा एटम जिसके अंदर पाँच इलेक्ट्रॉन हो, और पी टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर क्या होता है कि ऐसा एटम हम मिलाते हैं सेमीकंडक्टर में जिसके पास सिर्फ तीन ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसलिए दोस्तों transistor का नाम जो है एनपीएन और पीएनपी नाम पड़ गया। अब जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा कई शेप के transistor हैं, कई कई थ्री टर्मिनल के हैं, और जो ये आपको बड़े से दिख रहे हैं ये सिर्फ दो टर्मिनल के हैं। जो इसका तीसरा टर्मिनल होता है वो इस transistor की बॉडी पर होता है। अब देख, अब जो transistor के टर्मिनल्स हैं अब देखते हैं उनके नाम क्या-क्या होते हैं। अब जो transistor होता है जो उसका मेन टर्मिनल होता है जिसकी वजह से transistor वर्क कर पाता है हम उसको कहते हैं बेस, और एक कलेक्टर टर्मिनल होता है और एक एमिटर टर्मिनल होता है। कलेक्टर, बेस, एमिटर जो है ये तीनों टर्मिनल जो है सिर्फ बाईपोलर जंक्शन transistor के केस में होते हैं। अगर हम जे फैट की बात करें, आपने सुना होगा जे फैट होता है, एक फील्ड इफेक्ट transistor होते हैं, उनके अंदर जो है हम गेट, ड्रेन और सोर्स की बात करते हैं। जो सिर्फ बाईपोलर जंक्शन transistor होते हैं, यानी जिन transistor के अंदर सिर्फ दो ही जंक्शन होते हैं, क्योंकि हमने पी एन पी मटेरियल से बना के मिलाते बनाते हैं transistor को या एन पी एन से, तो इनके बीच में दो ही जंक्शन होते हैं। क्योंकि पी एन जंक्शन, जब आपने डायोड वगैरह भी पढ़े होंगे तो उनके अंदर जो पी और एन जंक्शन होता है, पी एन डिवाइस मिलाकर एक ही जंक्शन बनाते हैं, तो इसमें एन पी एन होगा या पी एन पी होगा, तो उन दोनों में दो ही जंक्शन बनेंगे। इसलिए इन transistor का नाम बाईपोलर जंक्शन transistor भी पड़ा। तो इन सब के अंदर तीन टर्मिनल होते हैं जिसको हम बेस, कलेक्टर या एमीटर बोलते हैं। इनमें जो बेस है वो transistor को चलाने का काम करता है, एमीटर जो है एमीटर से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, कलेक्टर की तरफ जाते हैं। तो दोस्तों चलिए अब देखते हैं कि पीएनपी और एनपीएन कैसे काम करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बीजेटी transistor के अंदर कलेक्टर, बेस और एमीटर तीन टर्मिनल होते हैं, जैसे कि आपको डायग्राम में भी दिख रहा होगा कि तीन टर्मिनल हैं।
अब एक के ऊपर लिखा हुआ है PNP और दूसरे के ऊपर लिखा हुआ है NPN। PNP वाले में आपको दिख रहा होगा कि जो बेस है वो एन टाइप मटेरियल से कनेक्टेड है, कलेक्टर पी टाइप का है और एमीटर भी पी टाइप का है। NPN transistor में क्या है, जो कलेक्टर है और एमीटर है वो दोनों एन टाइप सेमीकंडक्टर से जुड़े हुए हैं और बेस जो है वो पी टाइप सेमीकंडक्टर से जुड़ा हुआ है। अब नीचे आपको करेक्टर का सिंबल दिख रहा होगा। दोस्तों जैसे ये transistor के नीचे आपको सिंबल दिख रहे होंगे, आप PNP वाले के नीचे के सिंबल को देखिए, जो एमीटर है उसके अंदर की तरफ एरो जा रहा है और जो NPN वाले के नीचे देखेंगे तो आपको एमीटर जो एमी, जो एरो है वो एमीटर से बाहर आते हुए दिखेगा। तो इनमें यही फ़र्क होता है। PNP transistor के अंदर जो है करंट जो है एमीटर से कलेक्टर की तरफ जाता है जब बेस पे सिग्नल मिलता है, और NPN transistor के केस में जब बेस पर सिग्नल मिलता है तो जो करंट है वो कलेक्टर से होकर बेस से होकर एमीटर की तरफ फ्लो करता है। मतलब ये जो एरो है ना ये करंट की डायरेक्शन को शो कर रहा है। PNP के केस में करंट जो है एमीटर से अंदर की तरफ जाता है transistor में, और NPN transistor के केस में एमीटर से बाहर की तरफ निकलता है करंट। तो यही जो है हमारे NPN और PNP transistor होते हैं। आशा करता हूँ कि आपको समझ आया होगा कि NPN और PNP transistor कैसे होते हैं, working कैसे होती है, इनकी काम कैसे करते हैं और transistor इन दोनों के लिए हम क्या सिंबल का इस्तेमाल करते हैं।